नमस्कार साथियों। साथियों, मेरे वर्टिकल गार्डन में ये सिंगोनियम के पौधे लगे हुए हैं और ये बड़े ही खूबसूरत पौधे हैं और एरेसी परिवार के पौधे हैं और इसका जो बॉटनिकल नाम है सिंगोनियम पोडोफाइलम है। तो ये सिंगोनियम पोडोफाइलम जो है ये आ, मूल निवासी अमेरिका का है और यहाँ मेरे यहाँ पे ये बड़ा ही अच्छा चलना है। मैंने वर्टिकल गार्डन में ये नब्बे ये नब्बे जो हैं प्लांट लगे हुए हैं, नब्बे गमले लगे हुए हैं छोटे छोटे, उनमें ये बड़ा ही खूबसूरत चलता है। एक्चुअली इसको ह्यूमिडिटी पसंद है। जब भी ह्यूमिडिटी सिक्सटी परसेंट से ऊपर हो जाती है तो ये पौधे बहुत चल जाते हैं, अच्छे चलते हैं। देखिए गमले इसमें दिखाई नहीं पड़ रहे बिल्कुल भी। और इसको देखेंगे तीर नुमा इसकी पत्ती हुए हैं, तो तीर नुमा इसे एरोहेड प्लांट भी कहते हैं। और इसको जो है जो ये मेरे यहाँ जो मैं जिसकी आज ये मैं दिखा रहा हूँ, आज मैं किस्मों की बात करूँगा इनकी। मेरे पास बहुत अच्छी अच्छी किस्में हैं जो अपने सिंगोनियम की। तो ये जो है ना, ये बटरफ्लाई तितली नुमा लगता है, तो वाइट बटरफ्लाई सिंगोनियम है। ये सिंगोनियम पोडोफाइलम वाइट बटरफ्लाई किस्म है जो आप देख रहे हैं सामने, बड़ा ही सुंदर लगता है। और इसका जो आइडियल temperature इसको है ना, पंद्रह से तीस डिग्री सेंटीग्रेड पर है। वैसे ये आ, ये जो ये जो temperature है ये ये दस डिग्री सेंटीग्रेड सेंटीग्रेड से लेके बत्तीस डिग्री तक सहन कर लेता है, लेकिन बहुत ज़्यादा temperature में परेशान हो जाता है। तो ये वैरायटी बड़ी सुंदर है। और जैसा कि मैंने बताया, इसको 60 परसेंट से ऊपर ह्यूमिडिटी में ये बहुत अच्छा चलता है। शुष्क हवा में तो इसकी पत्तियां ना भूरी हो जाती हैं और तेज़ धूप में झुला जाती झुलस जाती हैं इनकी पत्तियां। जैसी जैसी डायरेक्ट सनलाइट इस पर पड़ेगी तो पत्तियां झुलसने लगती है। तो हमारे यहाँ पे ये परगोला के नीचे पार्शियल शेड में लगा हुआ है और वर्टिकल गार्डन में लगा हुआ है, तो यहाँ पे ये बड़ा अच्छा चल रहा है। लेकिन इसको इनडायरेक्ट ब्राइट सनलाइट चाहिए और बहुत ज़्यादा खाद की आवश्यकता नहीं होती है। साल में दो बार इनके गमलों में हम जो वर्मी कंपोस्ट और गार्डन सॉइल मिला के वो डाल देते हैं, तो ये बड़े अच्छे चलते हैं। तो अभी हमें हमने बात करी वाइट सिंगोनियम की। अब देखिए ग्रीन, डार्क green Syngonium है हमारा, और इसको डार्क ग्रीन एल्यूजन इसको बोलते हैं, सिंगोनियम पोडोफाइलम डार्क ग्रीन एलूजन। तो ये वैरायटी बड़ी लंबी लंबी इसकी पत्तियाँ, हमने ये देखो मॉस स्टिक पे इसको चढ़ाया हुआ है, क्लाइंबर, क्लाइंबर के रूप में काम करती है और एक ग्रीन दीवार बना देती है, हरी हरियाली दीवार बना देती है। तो ये हमने मॉस स्टिक के ऊपर उगाया हुआ है। इसका propagation बहुत आसान होता है जो अपने सिंगोनियम का, और propagation आप जो इसका स्टेम कटिंग से कर सकते हैं। repotting बसंत और बरसात में बड़ी अच्छी हो जाती है। ये देखिए एरियल रूट्स इसमें निकल रही हैं और ये आ, अपनी एक रस्सी के ऊपर ये हमने, क्योंकि मॉस स्टिक छोटा पड़ गया, उससे भी ऊपर ये बढ़ती चली जा रही है। तो ये बड़ी अच्छा प्लांट है और एकदम ग्रीन है, इसमें वेन्स भी ग्रीन्स है, लीव्स भी इसकी ग्रीन्स हैं। तो ये बड़ी अच्छा पौधा हमारे पास यहाँ पे है और बड़ा आसान है repotting इसकी बसंत और बरसात में आप कर सकते हैं। इसके बाद ये हमारे पास तीसरी वैरायटी है जिसके हमारे दो प्लांट है, ये भी हमने मॉस स्टिक के ऊपर लगाए हुए हैं। ये भी क्लाइंबर नुमा ऊपर को बढ़ती जा रही है और इसको हम कहते हैं सिंगोनियम पोडोफाइलम एमराल्ड ग्रीन। ये जो एमराल्ड ग्रीन वैरायटी, इसमें क्या है, ग्रीन के ऊपर वाइट वेन्स होती हैं, वाइट सिराएँ देख रहे हैं पत्ती पर, इसके ऊपर होती हैं। अगली किस्म है हमारी सिंगोनियम पिंक वेन्स। अब देख रहे हैं लाइट ग्रीन लीव्स हैं, उनके ऊपर पिंक वेन्स है पत्तियों के बीच में, तो बड़ा ही प्यारा लगता है ये पौधा है। इसकी वजह से हमने ये कुछ अट्रैक्टिव पॉट्स में लगा रखे हैं, जैसे डक्स के अंदर इसको लगाया हुआ है, बुद्धा फेस के अंदर इनको लगाया हुआ है। ये हमारे पास आ, चार चार वैरायटी हैं, चार पॉट्स हैं जो पिंक सिंगोनियम के, पिंक वेन सिंगोनियम के हमारे पास ये चार पांच प्लांट्स हैं, चार पांच पॉट्स हैं। तो दो हमारे डक्स के हैं, दो बुद्धा फेस के हैं। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर लगती है जब ग्रीन लीव्स के बीच में पिंक वेन्स बनती है पत्तियों में। तो ये इसमें नमी बना के रखना पड़ता है और जैसे मतलब बताया कि सीधी धूप से थोड़ा घबराती हैं, ह्यूमिडिटी इनको अच्छा चाहिए। और बीच बीच में देखिए ये बुद्धा फेस के अंदर हमने लगाई हुई हैं, छोटी छोटी लीव्स हैं, लंबाई में ग्रीन के लीव्स में पिंक वेन्स इसमें होती हैं। सिंगोनियम थोड़ा जहाँ पर रखने का स्थान है उसके के आधार पे इसकी हाइट और कलर में अंतर आ जाता है।
धूप के, लाइट के रोशनी के अनुसार और ह्यूमिडिटी के अनुसार। ये देखिए हमने हैंगिंग हमारा जो टावर है उसके अंदर भी इसकी दो पोट्स इसमें लगे हुए हैं। तो एक तरह से ये हमारे पास छः हो गए। छः पोट्स में हमारे यहाँ पे ये सिंगोनियम पिंक वेंस जो वैरायटी है वो लगी हुई है। दो हमारे जो हो गए डक पोट हो गए, दो बुद्धा फेस हो गए और दो हमारे ये बास्केट हो गए जो हमारे हैंगिंग टावर में हमारे टेरेस गार्डन में लगे हुए हैं। तो इनको बहुत ज़्यादा पानी, कम पानी दोनों नुकसानदायक, बहुत ज़्यादा धूप और बहुत ज़्यादा अंधेरे में ये उतनी अच्छी नहीं चल पाती हैं। इसके बाद हमारी अगली जो वैरायटी है ये सिंगोनियम की, वो है नियॉन रोबस्टा। तो ये सिंगोनियम पोडोफाइलम नियॉन रोबस्टा के हमारे पास चार पौधे हैं जो हैंगिंग बास्केट में लगे हुए हैं। ये भी बड़े खूबसूरत लगते हैं। इनमें कभी-कभी लीफ कर्ल की समस्या आ जाती है, लीफ कर्लिंग इसमें हो जाती है। अगर इसमें हम आ, इसको सुरक्षित स्थान पर रखें तो पत्तियां जल्दी खुल जाती हैं। तो ये देखिए चार पोट में हमने इसको लगाया हुआ है नियॉन को। नियॉन रोबस्टा जो हमारी वैरायटी है सिंगोनियम की, वो बास्केट में चार पोट में हमारे लगाए हुए हैं। और हमने हैंगिंग गार्डन में ये प्लांट्स के नीचे रखा हुआ है, जहाँ पे इनको ब्राइट लाइट मिलती है, डायरेक्ट सनलाइट से बची रहती हैं। तो डायरेक्ट सनलाइट में इनकी पत्तियाँ झुलस जाती हैं। तो जैसे मैंने बताया कि ये आज हमने बात करी किस्मों की, तो अगर अच्छा लगा तो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो साथियों फिर मिलते हैं एक ऐसे ही खूबसूरत से वीडियो में एक नए अपने टेरेस गार्डन के सदस्य के साथ। थैंक यू, नमस्कार।